हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को कोकोनट ऑयल से कैसे मसाज किया जाता है वो मैं बताने वाली हूँ। आज मैं कोकोनट ऑयल से मसाज कर रही थी, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं बाल को सबसे पहले कंघी कर लेती हूँ, उसके बाद से दो भाग में इसे करके उसके बाद आप पहले सी सबसे पहले इसे सीधा कर लीजिए, उसके बाद से आप इसमें और जब भी आप ऑयल या कोई भी चीज़ आप बाल में लगाते हैं तो पहले आप कंघी ज़रूर कर लीजिए। और जब तक कंघी कर रही हैं तब तक मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि इसे नारियल का दूध मैं कैसे निकाली हूँ। तो कच्चा नारियल लेकर के उसे मिक्सर ग्राइंडर में छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और उसके बाद से थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे पीस लीजिए। और कोई भी कपड़ा आप ले लीजिए यहाँ पे, और कपड़ा जब आपके पास पतला हो तो उसी उसी में छन्नी से छान, छन्नी से नहीं होगा फ्रेंड्स, तो आप कपड़ा में ही इसे करिए। और दुपट्टा वगैरह जो रहता है वो पतला ही रहता है, तो आप उसमें ले करके इसे दाब दाब के इसका दूध निकाल लीजिए। और फ्रेंड्स ये दूध जो है बहुत ही फ़ायदा होता है, नरिशमेंट का काम करता है। और फ्रेंड्स नारियल का जो तेल निकलता है वो इसी से निकलता है, इसलिए इस तरह से अगर मिल्क आप लगाते हैं तो अच्छा ग्रोथ करता है हेयर को और नरिशमेंट का काम करता है, सिल्क एंड शाइनी बनाता है, एकदम चमक लाएगा आपके बालों में। इतना अच्छा इसका इफ़ेक्ट होता है फ्रेंड्स, आप जब लगाएंगे तो इसके रिजल्ट को देखकर अमेजिंग रिजल्ट होता है फ्रेंड्स। आप इसे लगा करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट तो बिल्कुल भी मत छोड़िए। और उसके बाद जब ज़्यादा अच्छा लगे फ्रेंड्स तो आप अपने फ्रेंड में इसे ज़रूर शेयर कीजिए। और इस तरह से मैं मसाज करने के लिए मैं कॉटन बॉल ली हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे कॉटन बॉल से मसाज करना अच्छा लगता है, हाथ से बहुत अच्छे से नहीं होता है। जब तक आप बाल तक ले जाते हैं, हेयर तक ले जाते हैं, कोकोनट कॉटन बॉल हाथ में कोई भी तेल रहे या दूध रहे या जो भी चीज़, तब तक आपका नीचे गिर जाता है फ्रेंड्स। तो कॉटन बॉल से जब आप कोई भी चीज़ लगाते हैं तो बहुत अच्छे से हो जाता है। और इसे ले करके आपको पूरे स्कल्प में पहले हल्के हल्के हाथों से लगा लेना है, उसके बाद से आपको लेंथ में लगाना है फ्रेंड्स। आप जैसे पूरे जब स्कल्प में लग जाए तो लेंथ में लगाने के बाद आपको लेंथ में फ्रेंड्स ज़रूर लगाना है, क्योंकि स्कल्प में बहुत लोग स्कल्प में लगा लेते हैं और लेंथ में नहीं लगाते हैं। इस कारण से दो मुँहे का जो प्रॉब्लम होता है फ्रेंड्स, वो दो मुँहे का प्रॉब्लम इसी से होता है। तो फ्रेंड्स आपको इस तरह से ही लगाना चाहिए और लगा करके उसके बाद आप एक घंटा, कम से कम एक घंटा इसे बालों में लगा रहने दीजिए और लगा के छोड़ दीजिए फ्रेंड्स। उसके बाद जब भी आप इसे लगा, धोइए तो हर्बल हर्बल शैम्पू से ही धोइए। आप घर में अगर बना करके शैम्पू यूज़ करते हैं फ्रेंड्स तो वो बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप घर में नहीं यूज़ कर, बना करके यूज़ करते हैं फ्रेंड्स तो आप जो भी मार्केट का हर्बल शैम्पू होता है उसे ही यूज़ कीजिए। ये वही सबसे बेस्ट वही ऑप्शन होता है, वही अच्छा होता है। तो इस तरह आपको लेंथ में फ्रेंड्स लगा लेना है और लगा करके आपको उसमें भी अच्छे से मसाज कर लेना है। और एक घंटा आपको लगा के रखना है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे एक और बात बताना चाहूँगी कि आप इसमें कंघी बिल्कुल भी मत करिए। जब भी आप ये ऑयल, ये मिल्क लगाएँ तो आप इसमें कंघी बिल्कुल भी मत कीजिए, क्योंकि अगर आप इस गीले बालों में कंघी करेंगे तो आपका हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाएगी और हेयर को, हेयर गिरने लगेगा फ्रेंड्स। तो आप इसे इस तरह से ही मसाज करने के बाद पीछे में आप हल्का सा जूड़ा बना लीजिए और छोड़ दीजिए फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, मैं जितना भी मिल्क था मैं सारे मिल्क को इसमें एब्जॉर्ब करा ली हूँ और जो भी है उसे इस तरह से ही लगा के छोड़ देना है। फ्रेंड्स, मेरे एक सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ने पूछा था कि पीछे में आप जूड़ा कैसे बनाते हैं, तो फ्रेंड्स मैं इस तरह से ही जूड़ा बनाती हूँ और ये छोटे बालों में भी हो जाता है और इस तरह से आप निकालते हैं तो ये निकल जाता है। उसके बाद आप पतला सा रबर बैंड लगा लीजिए। अगर आपका बड़ा सा बाल है तो आप रबर बैंड नहीं भी लगाएंगे तो वो चल जाएगा, छोटे बालों में नहीं चलता है फ्रेंड। तो इस तरह से आप लगा के रख लीजिए और लगाने एक घंटा के बाद हेयर वॉश कीजिए। Friends, thank you.